मेरा एक डायलोग है जो अपने बात का नई हूँ अपने बात का नहीं जाए किसी को अच्छा लगे किसी को अच्छा लगे तो सबसे रधी दिक्कत है उन लोगों में कि वह एक पक्ष का सुनके स्टेट्मेंट दे देती हैं सिर्फ कर त्रफ ट्यार्व जो अपने बात कर नहीं वह अपने बात करने का प्रयास किया कोבה इसको बोलते हैं चेज्जिकर कई करना कभी वो लड़के का पक्ष लेती हैं, कभी वो लड़की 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 का पक्ष लेती हैं अपने साथ और अपने घर जाने के बाद सुत्रों के हवाले से खबर आया कि किरन सिंग के साथ जो है मारपिट भी किया गया है हमारे साथ खुसबूर आई जी है जो कि अपना बेवाकी से बात रखती है इनसे हम जानेंगे कि किन किन मुद्दो पर किरन सिंग जो है रोसन रोही के साथ गई और बहुत सारे सवाल जो आप लोग कॉमेंट कर रहे थे वो भी हम खुसबूर जी से जानने का प्रयास करेंगे बहुत स्वागत है खुसबूर जी बहुत धन्यवाद आपका किरन सिंग को किन किन सर्थों पर रोसन रोही अपने घर ले कर गया जिन सर्थों पर उनकी आपस में अनबर्न हुई थी उसी सर्थ को रखा गया कि रोशन रोही का कितने इंटर्वियू में भी उन्होंने कहा कहा था कि हमारे काम में बाधा बन रही थी अगर हमारे कोई वो सर्थों में रिस्ता है अगर पर रिस्ता ज्यादा दन टिक है इस बात कि कोई गैरंटी नहीं होती है अखलेस कस्यब भी मौझूद थे, सिम्नंदन भारती जी जो हाई कोट के अधिवक्ता है वो भी मौझूद थी, कहीं ने कहीं महिला विकास मंच की पूरे टीम भी कल पहुंच गई थी, हालांकि वो लोग जो पहल की थी उससे असर परा नहीं, सिम्नंदन भारती की कहने पर र किरन सिंग को साथ में रखेंगे, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है, खुसबु जी, कि जैसा कि किरन सिंग वहां से जाती है और उसके बाद आज सुबा में कुछ महिलाएं, संगठन की, वो कहती है कि किरन सिंग के साथ उनके घर पे मार पीट किया गया, इसको आप कैसे द लगातार उनकी खबद चलाते हैं, कोई एक केस हमें पता दिजी, जिन में वो एक बात पर टिकी रहती है, कभी वो लड़की अपक्ष में स्किल झे रिजभाल, गजधोट सावईड करती गलत को ये की होगा नहीं से लेकिन मतलब ट्रन्थιαर पी लेने का थ भी हद हो ता है महाराज अच्छ यह बता यह आ पने गही पशांड link गलत होता दिक्कत है उन लोगों में कि वो एक पक्ष का सुनके स्टेटमेंट दे देती हैं सिर्फ फर सर्फ टी आरपी के लिए अगर वाकई हम किसी में सुला करवाना चाहते हैं तो हमें पहले दोनों पक्ष की बात सुना परेगा जैसा कि हाईकोट अधिवक्ता सिम्नंदर भारती ज उसरे बग्त को तरह तरह की चीजें बोलकर उसके रिष्टे में और दरार ला देना वो चीजें नहीं होती हैं एक सवाल हमारे मित्र लोग कॉमेंट कर रहे थे जितने भाई देखते हैं कि सबसे बड़ा सवाल ये बताईए सर आप अपतरकार हैं सबसे बड़ा सवाल ये बताईए कि क्या किरन सिंग को जिन महिलाओं ने रोशन रोई के घर पे ले कर गई थी जो जोती सिंग को क्यों नहीं लेकर जाती है पवन सिंग के घर अगर वह उन्होंने प्रयास भी किया इस चीज का प्रयास भी किया जोती से संपर्क भी किया इनफेक्ट जोती के पक्ष में वह बयान वाजी भी कर रही थी लेकिन अजानक से उनका सुड़ी बदल गया यह तो हर कोई जानता यह नहीं कर दो कि लोगों के में चलाया हुए वीडियो जो वीना मान वी तक जोता कहड़ी तो आप उनके घर बहुत कर पास नहीं बहुता जरा तो आप उसको दबा दीजेगा और बड़े लोग के पास अब ड़ जगा होता है हर जगा हर फिल्ड में होता है हर जगा और हर फिल्ड में होता है जहां एक मामूली इंसान होता है उसका रिस्पेक्ट नहीं दिया जाता और वही इंसान अगर पैसे वाला हो अगर किसी बरे उ कोमेंट में हम आपको दिखा देंगे मेरे मित्र जो है वो कॉमेंट किये हैं कि सर ये बताइए कि रौसन रोही रौसन रोही जो है वह वीना मानवी जी का ब्यान आता है कि रौसन रोही चुछुनर है यह है मतलब गलत गाना काता है भजपुरी में असलीलता फैल आता है और पवन सिंग को भी घंटा का स्टार कहती थी लेगिन पवन सिंग से मिली तो ब्यान बदल गया रोशन रोही से कल मिली तो उनको दमाद बना ली इस ब्यान को आप कैसे देखती है दर बदर पलट रहा हो उस इंसान की विश्वशनियता नहीं होती है और इसी प्रकार अगर माफी चाहेंगे इसी प्रकार अगर महिलावी कासमंच की महिलाओं का रुतबा रहा तो आने वले समय में इनकी विश्वशनियता एक है अभी तक तो है बचा हुआ कि लोग इन पर भरोशा करते हैं लोग इनके पास जाते हैं लोग कोमेंट में लिख रहा हैं कि कितना पैसा मिला रोशन रोही के तरफ से दमाद बनाने के लिए सिंपल से बात है आप अपने बातों पर नहीं टिकेंगे तो सवाल तो उठेगा ना आप जो कहते हैं अगर हम जनता को कल मोधी जनता को बोले कि हम 15 लाग खाते में देंगे लेकिन नहीं दिये तो आज उनको फेको बोला जाता है जनता कहती है हम नहीं पूरी जनता कहती है तो सिंपल से बात है कि आप अगर कोई प्रतिस्टित वेक्ती हैं आप अगर एक समाज से भी हैं तो आपको अपने बातों पर अटल रहना परेगा आपको अपना स्टेट्मेंट और आपको अपना जज्मेंट सोच समझ कर लेना परेगा ना कि पांच मिर्ट पहले कुछ और ना कि 5 मिर्ट बात कुछ और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपकी बिसुशने अता घट जाएगी और जो लोग आज आपको सम्मान की नज़र से देख रहे हैं वही लोग कल आपको बेज़त करें जाता है कि हमारे साथ ऐसा हुआ है और इस बात का प्रमान मिलता है तो हम यह भूल जाएंगे कि वो एक महिला अभिकास मंच की अध्यक्षा है क्योंकि हम कभी भी गलत का साथ नहीं देतें चाहिए वो कोई भी हो रोशन रोही और किरन सिंग मामले में अब आगे क्या होगा क हम समझ रहें आपके बात लेकिन में इसका वज़ा यही था ना कि जिस चीज को अगर हमारे इंटर्वियू नहीं देने से किसी का घर बस जाए तो वो हमारे लिए ज्यादा बहतर होगा कोई भी इंसान चाहता है आप लोगों ने भी इस बात का कदर किया आप लोग घट ग नारवर्ड खुड़े दे और किसी एक पक्ष को गलत बूर के एक पक्ष को नीचा दिखा ने दोनों ने समझ ओता किया है दोनों अपनी गल्ती को चुंगारते हुए दोनों तूट फिर से तूट जाएगा अगर ये दोनों अपने डिसीजन पर रहते हैं आपस की एक दूसरी को समझने का प्रयास करते हैं एक दूसरी की गलती को सुधाने का प्रयास करते हैं तो साइद ये रिस्ता चल सकता है लेकिन अगर तीसरा इंटरफेयर करेगा चाहे किरन के पक्ष्ट से करें चाहे रोशन रोई के पक्ष्ट से करें तो फिर यह रिस्ता जादा दिनों नहीं होगे दोनों की अंडरस्टेंडिंग नहीं मिलेगी वो साधी का कोई मतलब नहीं रह जाता है तो साधी तभी करिये जब आपस में आप दोनों की बनती हो अन्यता जीवन को कहते हैं न कि खुद से नरक में डालने वाली हाल होगी और कुछ नहीं होगी उससे ज्यादा तो दोनों को सोच समझ कर रिसीजन लेना चाहिए चलिए बहुत बहुत धन्यवाद देखिए यह हमारे साथ खुसबूर आय थी जो की बेवाकी से अपना जवाब दी जो भी सवाल थे आप लोग के हमने सवाल का जवाब लिया बाकि क्या कुछ सोचते हैं इस वीडियो के मादने हमसे कॉमेंट में जरू बताएगा और जय विहार